शैतान का नाम लिया शैतान हाजिर। Speak of the devil. देखिए, जब हम किसी के बारे में बातें कर रहे होते हैं और वो इंसान उसी टाइम आ जाता है तो हम कहते हैं शैतान का नाम लिया शैतान हाजिर। चलिए अब इसे एक Example से समझते हैं। मान लो आप अपने फ्रेंड के बारे में बात कर रहे हैं और उसी टाइम वो आ गया और आप उसे कहते हैं, हे करण, शैतान का नाम लिया और शैतान हाजिर, अभी मैं तुम्हारे बारे में ही बात कर रहा था। तो इसे English में कैसे कहेंगे? Karan, speak of the devil, I was just talking about you. When pigs fly means something that will never happen, यानी कि जो कभी होगा ही नहीं, यानी कि जो असंभव है, होने ही नहीं वाला। Example, he will start working when pigs fly. Stealing someone's thunder, इसका मतलब होता है किसी दूसरे के आइडिया को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना या किसी दूसरे के किए हुए काम का क्रेडिट खुद ले लेना। Example, stealing someone else's thunder is a common practice in today's world. To a tee और डाउन टू अ टी, इसका मतलब होता है कोई काम जिस तरह से किया गया है वो पूरी तरह से सही है और इसमें बदलाव की कोई ज़रूरत नहीं है। Example, at first I was uncomfortable in his company but later it fits me to a tee. There is no time like the present, इसका मतलब होता है अभी से अच्छा समय कोई नहीं। देखिए इसे ऐसे समझते हैं, मान लो आप स्विमिंग सीखना चाहते हैं और आप अपने फ्रेंड को कहते हैं कि मैं स्विमिंग सीखना चाहता हूँ, लेकिन एक सही समय आने पर मैं सीखूंगा। तो आपका फ्रेंड कहता है कि there is no time like the present, यानी कि अभी से अच्छा कोई टाइम नहीं है। अगर आप कुछ अच्छा करना चाहते हो तो उसे अभी शुरू कर दीजिए।